गलत पैन कार्ड बनाकर यूपी में चर्च की संपत्ति बेची, टैक्स में करोड़ों की हेराफेरी नोटिस मिला तो संस्था की ठगी का पता चला। फिरोजपुर पुलिस ने गलत पैन कार्ड बनाकर चर्च की संपत्ति बेचने और टैक्स में करोड़ों की हेराफेरी करने के मामले में तीन लोगों को नामजद किया है। शहर में स्थित चर्च ऑफ नॉर्थ इंडिया की बैंक में ट्रांजैक्शन करने के लिए 2017 में संस्था के नाम का पैन कार्ड बनाने के लिए प्रस्ताव पारित किया था, पर उस समय के चर्च अधिकारियों ने गलत पैन कार्ड तैयार कराया और फिरोजपुर के चर्च का एड्रेस फिर पैन कार्ड लिखवाया। फिर पैन कार्ड का दुरुपयोग कर आरोपियों ने यूपी स्थित चर्च की संपत्ति बेच दी और टैक्स में हेराफेरी की। मौजूदा संस्था को धोखाधड़ी का पता तब लगा जब आयकर विभाग ने बेची गई जमीन का टैक्स और जुर्माने का नोटिस फिरोजपुर चर्च को भेजा। चर्च ऑफ नॉर्दर्न इंडिया फिरोजपुर के सचिव जीत सरवर सिद्धू निवासी भगवती एनक्लेव सतियेवाला बाईपास फिरोजपुर ने बताया कि शहीद ऊधम सिंह चौक फिरोजपुर की बैंक ट्रांजैक्शन के लिए संस्था ने 10 जुलाई 2017 को चर्च के नाम पर पैन कार्ड बनाने के लिए प्रस्ताव पारित किया था। उस समय रिवरिन रामलाल निवासी बस्ती बाइयां होशियारपुर हालवासी लुधियाना चर्च के चेयरमैन और बेंजामिन जॉर्ज पार्क निवासी शांतिनगर फिरोजपुर सचिव थे। जॉर्डन मसीह निवासी लुधियाना ने दोनों से मिलकर मिली भगत कर गलत पैन कार्ड तैयार करवाया था और उसका दुरुपयोग किया। जांच अधिकारी एएसआई अयूब मसीह ने बताया कि शिकायत की जांच करने के बाद पुलिस ने तीनों आरोपियों के खिलाफ विभिन्न धाराओं के तहत थाना सिटी में मामला दर्ज कर लिया है।